इस वीडियो में हम किसी भी फ़ंक्शन के इन्वर्टिबल होने की कंडीशंस के बारे में पढ़ने वाले हैं। अभी हमने पढ़ा था कि कोई भी फ़ंक्शन इन्वर्टिबल तभी होगा जबकि वह वन one and on to हो, यानी कि फ़ंक्शन बाइजेक्टिव हो। अब ये कंडीशन ही क्यों होती है, इसको हम अलग अलग एग्जाम्पल से समझेंगे। माना एक फ़ंक्शन है f जो कि सेट x से सेट y में कुछ इस प्रकार डिफाइन है कि वन ए से रिलेटेड है, टू बी से रिलेटेड है एंड थ्री भी बी से ही रिलेटेड है। तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि जो फ़ंक्शन है वह मैनी वन फ़ंक्शन है। अब यदि हम इस फ़ंक्शन के इनवर्स फ़ंक्शन की बात करें जो कि सेट y से सेट x में डिफाइन होगा, तो हम यहाँ देख सकते हैं कि a की इमेज होगी वन एंड b की इमेज होगी टू एंड b की एक और इमेज होगी जो कि होगी थ्री। तो हम यहाँ देख सकते हैं कि इनवर्स फ़ंक्शन के लिए एक एलिमेंट ऐसा है जिसकी दो इमेजेज हैं, यानी कि यहाँ हमारी फ़ंक्शन की बेसिक कंडीशन ही सेटिस्फाई नहीं हो रही। इसीलिए हम कहते हैं कि यदि फ़ंक्शन मैनी वन है तो वह इन्वर्टिबल फ़ंक्शन नहीं होगा। अब हम एक और एग्जांपल लेते हैं जिसमें फ़ंक्शन f सेट x से सेट y में कुछ इस प्रकार डिफाइन है कि वन की इमेज है b, टू की इमेज है c एंड थ्री की इमेज है d। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि इस फ़ंक्शन की कोडोमेन ये होगी एंड रेंज ये होगी, and since codomain and range equal नहीं है तो जो गिवन फ़ंक्शन है वह इनटू फ़ंक्शन होगा। अब यदि हम इसके इनवर्स फ़ंक्शन की बात करें जो कि सेट y से सेट x में डिफाइन होगा, उसके लिए हम देख सकते हैं कि b की इमेज होगी वन, c की इमेज होगी टू एंड d की इमेज होगी थ्री। लेकिन हमारे पास एक एलिमेंट a ऐसा है जिसकी हमें कोई भी इमेज नहीं मिली। इसका मतलब ये जो इनवर्स फ़ंक्शन है वह फ़ंक्शन की बेसिक डेफिनेशन को ही सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, इसलिए इस कंडीशन में भी फ़ंक्शन इन्वर्टिबल नहीं होगा। अब हम एक और एग्जांपल लेते हैं जिसमें फ़ंक्शन f सेट x से सेट y में कुछ इस प्रकार डिफाइन है कि वन की इमेज है a, टू की इमेज है b एंड थ्री की इमेज है c। हम यहाँ से इस फ़ंक्शन के लिए देख सकते हैं कि इसके रेंज एंड कोडोमेन इक्वल हैं एंड इसके डोमेन के सारे एलिमेंट्स केवल एक ही एलिमेंट से रिलेटेड हैं, इसलिए यह function one one and onto function होगा।
अब यदि हम इसके इनवर्स फ़ंक्शन की बात करें, जो कि सेट y से सेट x में डिफाइन होगा तो यहाँ से a की इमेज हो जाएगी वन, b की इमेज होगी टू एंड c की इमेज होगी थ्री। तो हम इनवर्स फ़ंक्शन के लिए भी देख सकते हैं कि हमारे सारे एलिमेंट्स किसी ना किसी एलिमेंट से रिलेटेड हैं और केवल एक ही एलिमेंट से रिलेटेड हैं, इसलिए f inverse भी one one and onto function होगा। तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि f inverse exist करता है, इसलिए फ़ंक्शन f invertible function होगा। तो हम यहाँ से ये कंक्लूड कर सकते हैं कि फ़ंक्शन तभी इन्वर्टिबल होता है जबकि वह one one and onto हो। तो अब हमें एक एग्जाम्पल दिया गया है जिसमें हमें कुछ functions set of ordered pairs की फॉर्म में दे रखे हैं। इसमें हमारे पास तीन अलग अलग फ़ंक्शंस हैं, f, g and h, और हमें ये चेक करना है कि कौन से फ़ंक्शन के लिए इनवर्स एग्जिस्ट करता है। तो अब आप इस वीडियो को यहीं पॉज कीजिए और इन सभी के लिए ये चेक करने की कोशिश कीजिए कि कौन सा फ़ंक्शन इन्वर्टिबल होगा। I hope आप में से काफ़ी स्टूडेंट्स ने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया होगा। तो चलिए अब डिस्कस करते हैं। अगर हम फ़र्स्ट पार्ट की बात करें तो उसमें फ़ंक्शन f इस सेट से इस सेट में डिफाइन है और ये डिफाइन किस तरह से है ये भी हमें दे रखा है। इसके जब हम एरो डायग्राम बनाएँगे तो हमें कुछ इस तरह का एरो डायग्राम मिलेगा। यहाँ से हम देख सकते हैं कि जो ये फ़ंक्शन है यह मैनी वन फ़ंक्शन है, इसलिए ये गिवन फ़ंक्शन f invertible नहीं होगा। अब यदि हम सेकंड पार्ट को देखें जिसमें फ़ंक्शन g इस सेट से इस सेट में डिफाइन है एंड ये कुछ इस तरह से डिफाइन है, तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि जो फ़ंक्शन g है वह many one and into function है, इसलिए फ़ंक्शन g भी इन्वर्टिबल फ़ंक्शन नहीं होगा। अब यदि हम थर्ड पार्ट की बात करें जिसमें फ़ंक्शन h इस सेट से इस सेट में डिफाइन है और कुछ इस तरह से डिफाइन है, तो हम यहाँ से क्लियरली देख सकते हैं कि function h one one and onto function है, इसलिए फ़ंक्शन h invertible function होगा। तो since function h invertible function है, इसलिए हम इसका इनवर्स फाइंड कर सकते हैं। And function f and g invertible function नहीं थे, इसलिए हम इनका इनवर्स फाइंड नहीं कर सकते।